नरेंद्र मोधी जी समविधान को ऐसे पकड़ी थे यू कर रहे थे ना देखा आपने ये आपका काम था ये आपने करवाया है देश के प्रधान मंतरी को आपने मैसेज भेजा है कि समविधान को आपने छुआ तो देखो हम आपके साथ क्या करते है अब अब देखिए अब ये भी मत सोचिए कि काम खतम हो गया है ये अभी काम शुरू हुआ है ये शुरुआत है हिंदुस्तान ने मैसेज भेजा है कि हमें नरेंद्र मोदी जी का विजन अच्छा नहीं लगता हमें नफरत नहीं चाहिए हमें इंसा नहीं चाहिए हमें महबत की दुकान चाहिए और हमें नया विजन चाहिए देश के लिए और अगर देश को नया विजन देना है तो भाईयों और बहनों उत्तर प्रदेश से यही देना होगा और उत्तर प्रदेश ने मेसेज दिया है कि इंडिया गडबंदन समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी को हम चाहते हैं देश में चाहते हैं और उत्तर प्रदेश में भी हम चाहते हैं तो काम क्या है मैं आपको बताता हूं सबसे पहला काम जहां भी ये नफरत फैलाते हैं नफरत के बाजार में हमें महबबत की दुकान खुलने है आपने देखा भाई और बहनो अयोधिया की सीट हार गए राम मंदिर बनाया उसमें इनागरेशन में एक गरीब व्यक्ति आपने नहीं देखा होगा एक किसान नहीं था एक मजदूर नहीं था एक पिछड़ा नहीं था एक दलित नहीं आदिवासी राश्ट्रपती से कहते हैं तुम यहां नहीं आ सकती तो जवाब अयोधिया की जंता ने भी दिया है और सिर्फ अयोधिया में नहीं बाईयों और बेहनों सिर्फ अयोधिया में नहीं वारा नसी में जान बचा के निकले हैं प्रधान मंत्री और मैं आपको कहता हूँ और बेहन से कह रहा हूँ अगर ये लड़ जाती वारा नसी में अगर ये लड़ गई होती तो आज हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री दो-तीन लाक वोटों से वारा नसी का चुनाव हार जाती मैं ये बात अहंकार से नहीं कह रहा हूँ मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को हिंदुस्तान की जंता ने मैसिज दिया है ये आपकी जो राजनेती है हमें अच्छी नई लगी हम इसके खिलाफ हैं हम नफरत के खिलाफ हैं हम हिंसा के खिलाफ हैं हम मोपत का देश चाहते हैं, हम प्रगती चाहते हैं, हम बेरोजगारी के खिलाफ हैं, आपने दस साल इस देश में बेरोजगारी फिलाई, नफरत फिलाई, हिंसा फिलाई, और हिंदुस्तान की जन्ता ने हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को जवाद दिया है और शुरुआत और शुरुआत आपके दिल में हुई थी तो बदलाव आप लाए हैं तो दिल से आपका धनेवाद करना चाहता हूँ आने वाले समय में मैं चाहता हूँ कि जो सच्चे मुद्दे हैं देश के सामने बेरोजगारी का मुद्दा, महंगाई का मुद्दा, किसानों का मुद्दा, मजदूरों का मुद्दा ये मुद्दे उठाई जाएं और गरीबों की मदद करने की पॉलिटिक्स हो राजनेती हो अगनीवीर अब भाईया मैं आपको बता रहा हूँ अब हमारे पास पार्लिमंट हाउस में सेना बैठी हुई है सेना बैठी हुई है इस बार हमारी पूरी कोशिश होगी opposition में बैठे हैं तो वोट किसान ने दिया मजदूर ने दिया बेरोजगार युवा ने दिया माताओं बहनों ने दिया सब ने मिलकर इस राजनेती के खिलाफ वोट दिया है अब हमारे उपर एक बहुत बड़ी जिम्यदारी पड़ती है सबसे पहले कॉंग्रेस पार्टी के नेता कार्यकर्ता MLA, MP जो भी है अहंकार के शिकार नहीं होंगे दूसरी बार आप सोचिए हमारा परिवारिक रिष्टा है राजनेती में सबसे पुराना रिष्टा आपके और हमारे बीच में है ये रिष्टा सो साल पहले राई बरेली और M.A.T. के खेतों में शुरू हुआ था तो आपने हमें इतनी शक्ति दी और ये सिरफ आपने ये आपने राजनेतिक डिसिजन नहीं लिया है ये आपने जो वोट दिया है और राई बरेली के हर एक व्यक्ति ने जो दिया है ये राजनेतिक डिसिजन नहीं था ये मोहबत का डिसिजन था और इस बात को मैं जिंदगी बर नहीं भूलने वाला हूं अमेठी की जनता से भी कहना चाहता हूँ मैं राई बरेली का सांसद हूँ मगर जो मैंने आप से कहा था जो भी राई बरेली में होगा वो अमेठी में भी होगा तो आप सब को मैं दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने हिंदुस्तान की राजनेती बदल दी आपने प्रधान मंत्री को ऐसे करवा दिया और आपने पूरे देश को मेसेज दिया कि हम नफरत के खिलाफ हैं महबत की दुकान खोलेंगे और देश की राजनेती बदलेंगे धन्यवाद, जै हिंद, जै उत्तर प्रदेश पहन ने राइबरेली में चुनाओं में काम किया उसके लिए मैं दिल से धन्यवाद करता हूँ प्रियंका का और आप सब का एक और एक और आइडिया है मेरे पास वो मैं आपको बाद में बताऊंगा वो और आपस्टाल समय जो दो ने भादिया है लिए